काहनी की शुरवात केसी नाम के एक आदमी से होती है जो जापान के एक डोजो में रहता था जिसके एड मास्टर का नाम टाकीडो था केसी ने अपनी काबिलियत से टाकीडो और उसकी बेटी नामिकों का दिल जीत विया था और वो अक्सर नामिकों के साथ ही प्रैक्टिस करत जिसमें कई साल पुराना प्राचीन बित्सु रखा हुआ था असल में ये एक खास सूर था जिसे पीड़ी दर पीड़ी मास्टर अपने सबसे कादन स्टूडेंट को देता था जापान में निंजाज को पंदरवी सदी से ही काफी ताकतवर यूद्धा माना जाता था और समय समय पर उन्हें अलग-अलग कामों की निए चुना भी गया और निंजाज अक्सर चहर को एक हथियार की तरह इस्तमाल करते थे ताकीडो जानता था कि उसके मरने के बाद उसके किसी ना किसी स्टूडेंट को बित्सु की रखवाली तो करनी थी और वो कौन होगा इसका का इस बात से बिलकुल खुश नहीं था क्योंकि वो खुद को केसी से जादा काबल और ताकटवर मानता था और साथ ही उसे केसी और नामिकों के बीच बढ़ती करीबी से भी बहुत जादा जलन होती थी वहीं दूसरी और केसी अपने माता-पिता के गुजर जाने के बाद बचपन से ही डोजो में रह रहा था और उसने अपनी मैनत से खुद को सबसे जादा ताकटवर बनाया था उस दिन के बाद से ही केसी और मासाजूका अपनी अपनी तयारी में लग गए लेकिन केसी हर रूस देर रात तक मैनत करता जिसे देखकर सभी लोग हैरान थे इस उखा सभी स्टूडेंट्स के सामने टाकीडो ने केसी और मासाजूका के बीच हुने वाले मुकाबले का एलान किया और इस मुकाबले को जीतने वाला ही डोजो और बीट्सू का अगला वारिस होगा मैच शुरू होते ही मासाजूका ने अपने दिल में भड़ी हुई नफरत के वज़े से केसी पर जोरदार हमला करना शुरू कर दिया और जैसे ही टाकीडो को उसकी इस नियत के बारे में बता चलाओ तो उसने मासाजूका को वहीं रुखने को कहा पर वो रुखने के लिए बिलकुल तयार नहीं था और उसने अपने एक हमले से तो लगबग केसी को जान से ही मार दिया था पर केसी ने अपने बचाव में उसके हमले को रुख कर अपनी तलवार से मासाजूका के चहरे पर हमला कर दिया जिसके बाद वहां मजूद सभी स्टूरेंट्स ने बीच में आकर मासाजूका को पकर लिया मासाजूका के ऐसे बरताव की वज़े से टाकीडो ने उसे डोजों से बहार निकालने का फैसला किया जिससे मासाजूका बिलकुल भी खुश नहीं था और उसने ये तिन पूरे डोजों से बतला लेने का बाता किया कुछ सालों बाद USA मेर रिंग नाम के खास ग्रूप की मीटिंग चल रही थी जहां उसके नए सदस्यों की छाती पर उनका निशान बनाया जा रहा था वहीं दूसरी ओर रशिया की दो सबसे बड़ी कमपनियों का रिंग के साथ एक विवाद चल रहा था और इसी निए एक खास निंजा को कमपनी हेट्स को मारने का आदेश मिला ये निंजा कोई और नहीं बलकि मासाजूका ही था जिसने बड़ी ही आसानी से अपना काम पूरा भी कर दिया कुछ दिन उबाद डोजो में टाकीडो ने सभी लोगों को एकटा किया क्योंकि वो अब अपने कंधों से बीच्सू की जिम्मेदारी हटाना चाता था और उसके मताबिक बीच्सू को अब उसके अगले वारिष के अवाले करने का समय आ गया था पर तभी मासाजूका भी वहां पौँच गया और वो चाहता था कि टाकीडो उसे ही वो बीच्सू दे पर टाकीडो ने ऐसा करने से साफ मना कर दिया उसने मासाजूका को फॉरण वहां से जाने का हुकम दिया मासाजूका ने उसे दोबारा आया दिलाया कि अभी तो जा रहा हूं लेकिन बदला जरूर लोगा उसकी एबाद सुनकर टाकीडो समझ गया कि जल्द ही उनके उपर हमला होने वाला है और इसी दिये उसने बिच्चू को संभालने की जिम्मेदारी केसी को दी क्योंकि उसके मताबिक सिर्फ केसी ही नामिको और बिच्चू का ध्यान रख सकता था जिसके बाद केसी और नामिको बिच्चू को लेकर न्यूयॉक पहुँच गए जहां उन्हों एक टाकीडो के एक पुराने दोस्ट प्रोफेसर गैरिसन की मदद से बिच्चू को एक उनिवर्स्टी में छपा दिया वहीं दूसरी ओर मासाजूका अपने हमले की तयारी कर रहा था पर टाकीडों पहने से ही उसकी नियत के बारे में जानता है और इसलिए वह पूरी तयारी के साथ मासाजूका का इंदजार कर रहा था वहीं दूसरी ओर केसी अमेरिका में बेफिक्र होकर गैरिसन को अपने बच्च्पन की कहानिया सुना रहा था उसी शाम मासाजूका ने डूजो पर हमला कर दिया और देखते ही देखते उसने सभी स्टूडेंट्स को मार गिराया जिसके बाद वो अपने मास्टर टाकीडों के पास पहुँचा उसे बिच्चू के नुई यॉक में होने की खबर नहीं थी इसी लिए वो टाकीडों को खत्म करके बिच्चू को अपने साथ ले जाना चाहता था पर थोड़ी दे बाद ही वो समझ गया कि वो इतना दाकतवर नहीं है कि टाकीडों को औरा सके इसी लिए उसने कमरे की लाइट बंद करके अपने नाइट विजन का इस्तमाल किया टाकीडों भी ध्यान लगा कर अपनी शक्ती का इस्तमाल करने की कोशिश कर रहा था पर तभी मासा जूका ने उसके गले में जहर से बड़ी हुई सुई मार दी जिसके बाद टाकीडों को उसे डोजों में रखने के अपने फैसले पर पस्तावा हुने लगा पर मासा जूका को अब इस बात से कोई फर्ट नहीं पड़ता था उसने एक ही बारी में टाकीडों को खत्न कर दिया उसी वक्त नामे को भी अपने पता को फोन कर रही थी जिसकी घंटी मासा जूका को सुनाई दी और जब उसने फोन पर गैरिसन का नाम देखा तो वो तुरंट ही समझ गया कि बीट्सू को निव यॉक में चुपाया गया है और उसने तुरंट ही अपने घ्रूप रिंग में फोन करके गैरिसन के बारे में पता लगाने को कहा अगली सुभा गैरिसन के बारे में पता चलते ही मासा जूका वहां मौजूद सभी लोगों को खत्न करने चला गया इसम्बले में गैरिसन और उसका पूरा परिवार मारा गया पर केसी और नामे को फिर भी किसी तरह महां से बचकर भाग निकले थोड़ी देर बार टीवी देखने पर उन्हें पता चला कि गैरिसन और उसके पूरे परिवार के कतल का इलजाम उन्हीं तोनों पर लगा दिया गया था जिस वज़ा से अब पुनीज उन्हें चारू तरफ ठूंड रही थी नामिको फिर भी पुनीज से मदद लेना चाहती थी पर केसी जानता था कि पुनीज उनकी बाद सुने बेना उन्हें जेल में डाल देगी जिसका फाइदा उठा कर मासाजू का आराम से बिच्सू को चोड़ी का सकता है और इसी लिए उन्हें सबसे पहले बिच्चु को किसी महफूस जगा पर छुपाना होगा अगली सुभा जब केसी की आँखुनी तो उसे नामिको कहीं दिखाई नहीं थी जिस वज़े से वो काफी घपरा गया और तुरंट ही मार्कित की तरफ भगा जहां नामिको तो उसे मिल गई पर उस कैफे के मालिक ने अखपार में उन दूनों की तस्वीर देख ली थी जिस वज़े से वो उन्हें शक की नजर से देख रहा था पर तभी रिंग के दो आदमियों ने उनके उपर हमला कर दिया लेकिन केसी ने उन दूनों को आसानी से हरा दिया पर जल्द ही कुछ और लोग उनका पीछा करने लगे जिनसे बचने के निये वो दूनों एक ट्रेन पर चड़ गए पर वो आदमी इतनी यल्दी हार मानने वाले नहीं थे और उनके पूरी ट्रेन में उन दूनों को भूना शूर कर दिया जल्द ही उन्हें केसी और नामी को मिल भी गए और ट्रेन के अंदर ही लाई शुरू हो गई लेकिन उन दोनों ने भी इतने साल डोजों में जख नहीं मारी थी वो दोनों कमाल की योधा थी जिन्होंने रिंग के सभी आद्मियों को हरा दिया पर जैसे ही वो दोनों अपनी जान बचा कर ट्रेन से उतरे तब ही पुनीस ने उन्हें चारों तरफ से घेर लिया जिसके बाद वो उन दोनों को अरेस्ट करके पुलीस टेशन ले गए उस्ताच के तोरान पुलीस को उनकी मासाजूका वाली बाद पर भरूसा ही नहीं हो रा था उधर मासाजूका ने रिंग के आफिस में पहाँच कर केसी और बीच्सू के बारे में पूछा जिस पर उसे जवाब मिना कि उनके पास बीच्सू का कोई सुराग नहीं है और वहीं दूसरी तरफ केसी भी अपुलीस की रासक में है ये सुनकर मासाजूका को बहुत ज़ादा गुस्ता आया और उसने अपने एक आदमी को सब के सामने मार डाला और साथ ही उसने उन सब को जान से मारने की थमकी देते वे जल्द से जल्द बीच्सू को डूने को का उसी रात मासाजूका नामिको का वकील बनकर पुली स्टेशन गया जहां अंदर जाते ही उसने पुली स्टेशन की बिजली काड़ दी और अंधेया होते ही उसने एक कड़के पुलीस ओफिसर्स को मारना शुरू कर दिया उधर एक पुलीस ओफिसर केसी को कमरे में ही बंद करके बिजली के बारे में पता करने चला गया दूसरी तरफ दो पुलीस ओफिसर्स नामिकों कुलेकर बहार आये पर मासा जूका ने उन्हें भी मार कर नामिकों को अपना कैदी बना लिया केसी भी किसी तहां से अपना हाथ खूल कर कमरे से बाहर निकला लेकिन फिर उसके नजर वहाँ पड़ी हुई लाशों पड़ गई और उसी वक्त उसके सामने वो पुलीस ओफिसर भी आ गया मासा जूका ने नामिकों को एक अंजान जगा पर रखा हुआ था जहां उसने उसे टाकीडो के कतल के बारे में बताया उदर केसी को एक हमलावर से रिंग के बारे में पता चला जिसके बाद वो तुरंट ही रिंग के आफिस में पहुँच गया जहां कुछ आदमियों के मदने के बाद उसने रिंग के मालिक मिस्टर कॉल को कैदी बना लिया और फिर उसने कॉल के ही फोन से मासा जूका को फोन करके एक समझhautा किया जिसके मताबक मासा जूका बिंचू के बदले में नामिकों को वापस करने वाला था इसके बाद केसी तुरंट ही युनिवर्स्टी गया जहां उसने बीच्सू की पूजा करने के बाद अपनी जिंदगी में पहली बार उसे पहना उथर मिस्टर कॉल ने अपने आदमियों को केसी और मासाजूका को जान से मारने कादेश दिया बुरी देर बाद मासाजूका नामिको को लेकर केसी की बताई हुई लोकेशन बत पहुंच गया जहां पहुंचते ही केसी ने बीच्सू के डबे को नीचे लाते हुए उसे नामिको को आजाद करने को कहा लेकिन असल में वो डबा बिलकुन खाली था जिसे देखते ही मासाजूका गुस्टे से भर गया और तभी उसके सामने केसी आया जिसने बीच्सू पहना हुआ था पर उनकी लड़ाई शुरू होने से पहले ही रिंग के आद्मियों ने उन पर हमला कर दिया जिसके बाद उन तीनों ने एक साथ मिलकर विंग के आद्मियों का मुकाबला किया नामिको बिच्सू में मौजूद एक खास तीर कमान का इस्तमाल कर रही थी और तीनों ने एक साथ मिलकर बड़ी ही आसानी से विंग के सभी आद्मियों को खट्म कर दिया जिसके बाद मासा जूका और केसी आपस में लड़ने लग गए और इसी वीच मासा जूका ने एक पाइप से नामिकों को वही जहर वाली सुई मारी जिसका इस्तमाल उसने ठाकीडो को मारने के ले किया था और इस जहर का एंटीडोट भी उसी के पास था और उसने जान केसी की आखों के सामने वो एंटीडोट जमीन पर किरा दिया इसके बाद मासा जूका ने खुद को गायप करने की खास निंजा टेकनीक का इस्तमाल करते हुए किसी पर हमला करने की कोशिश की और केसी ने जवाब में टाकीडो की ही निंजा टेकनीक का इस्तमाल करते हुए मासा जूका को एक गहरा घाव दे दिया इसके बाद वो तुरंथ ही नामिकों के पास पहुचा जो अब तक पे होश हो चुकी थी और तभी उसे याद आया कि एक बार टाकीडों ने उसे बताया था कि बिच्चू की तलवार और मारने और बचाने दोनों के गाम आती है उसने तुरंथ ही अपनी दलवार के हैंडल से एंटी डोड निकाला और नामिकों को पहला दिया जैसे पीते ही वो वापस हूश में आ गई वहाँ से जाने से पहले केसी ने मासा जूका को भी खत्म कर दिया अगली सुभाई एक पुनीस ओफिसर उन से मिलने आया जिसने उन्हें बताया कि उन दोनों को गैरिसन और उसके परिवार के कतल में निर्दोश कोशित कर दिया गया है साथ ही पुनीस ने मिस्तर कॉल को अरेस्ट कर के रविंग की सारे ओपरेशन्स को चकना चूर कर दिया था जल्द ही वो दोनों वापस जापान आ गए और उन्होंने डोजो की जिम्मेदारी अपने कंडू पर उठाली